हेलो स्टूडेंट, आज मैं आप लोग को बिहार बोर्ड के टेन प्लस टू का हिंदी पढ़ाने जा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं आप लोग को हिंदी का पेपर का सिलेबस बता दूँ कि हिंदी का पेपर में क्या क्या पढ़ना है आप लोग को और इसके पेपर का पैटर्न क्या होता है, ठीक है। तो ये देखिए, हिंदी का जो पेपर है बिहार बोर्ड में टेन प्लस टू का, टेन प्लस टू का है आपका, टेन प्लस टू का हंड्रेड मार्क्स का आता है। कितने मार्क्स का आता है? हंड्रेड मार्क्स का, जिसमें से आपके दो तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं पेपर में हंड्रेड मार्क्स में। एक Objective, ये देखिए Objective क्वेश्चन पूछे जाते हैं और दूसरा सब्जेक्टिव पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सब Objective में आपका फिफ्टी मार्क्स का Objective पूछा जाता है और फिफ्टी मार्क्स का सब्जेक्टिव पूछा जाता है, ठीक है। तो फिफ्टी मार्क्स का जो आप लोग का Objective है, इसमें आप लोग से आप ही के बुक का पूछा जाता है। आइए देखते हैं क्या पूछा जाता है आप लोग से, ठीक है। ये देखिए, ये आप लोग को जो Objective पेपर है आप लोग का, इसमें आप लोग से पूछा जाता है कि फिफ्टी मार्क्स में कि गद्य खंड से क्वेश्चन आएगा आपका, काव्य खंड से आएगा, व्याकरण से, प्रतिपूर्ति से, ये कुल टोटल इन सबसे मिला के आपको सिक्सटी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। सिक्सटी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन आपको अटेम्प्ट केवल फिफ्टी क्वेश्चन करने हैं क्योंकि ये फिफ्टी मार्क्स का है, ठीक है। यानी कि एक क्वेश्चन एक नंबर का है। और ये देखिए इधर सब्जेक्टिव है आपका, ये भी फिफ्टी मार्क्स का पूछता है। तो इसमें आपको निबंध लिखना है, व्याख्या, पत्र लेखन, दो नंबर, दो अंक वाले प्रश्न, यहाँ पाँच होगा, ये पाँच अंक वाले प्रश्न और संक्षेपण करना रहता है। तो आइए देख लेते हैं इसके बाद कि सब्जेक्टिव में जो ये निबंध है, व्याख्या, पत्र लेखन, ये सब कितने मार्क्स का और कितना क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। शॉर्ट में जानकारी ले लेते हैं हम इसका। तो ये देखिए, ये आपका जो यहाँ पर लिख दिए हैं, ये देखिए ये इतने ये मार्क्स लिखा हुआ है, यहाँ नंबर ऑफ क्वेश्चंस लिखे हुए हैं कि कितना क्वेश्चन पूछेगा आपसे और कितने मार्क्स का पूछेगा, कितने क्वेश्चन पूछेगा, कितना आपको करना है, ठीक है। ये जो है तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए या कॉपी पेपर पर नोट कर लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए निबंध जो है आपका वो एट मार्क्स का पूछता है पेपर में, हिंदी के पेपर में एट मार्क्स का निबंध पूछता है, जिसमें छः निबंध आते हैं और उसमें से आपको केवल एक निबंध करना होता है, ठीक है। उसके बाद जो व्याख्या पूछी जाती है वो आठ मार्क्स की आती है। व्याख्या कितने मार्क्स की आती है? आठ मार्क्स की आती है। इसमें से आपको चार पूछी जाती है व्याख्या और इसमें से केवल आपको दो का आंसर देना होता है। ये जो आपकी व्याख्या है वो गद्य खंड और काव्य खंड दोनों से मिला के पूछा जाता है। दो दो पूछा जाता है, दो गद्य खंड से, दो काव्य खंड से। इसमें से आपको कोई भी दो चुनकर आंसर देना होता है। पत्र लेखन देखिए, पाँच मार्क्स का आता है। इसमें से केवल आपको, इसमें से दो पत्र लेखन आता है और उसमें से केवल आपको एक ही अटेम्प्ट करना है। आपको केवल एक ही पत्र लेखन को लिखना है, ठीक है? उसके बाद देखिए, ये दो अंक वाले प्रश्न, दो अंक वाले प्रश्न यानी अति लघु उत्तरीय प्रश्न जो है, वो आपका दस मार्क्स का पूछता है, ठीक है? दस क्वेश्चन पूछता है, लेकिन आपको केवल पाँच का ही आंसर देना है, ठीक है? और उसके बाद ये जो है आपका दो हज़ार, ये जो पाँच अंक वाले जो प्रश्न है यानी लघु उत्तरीय प्रश्न, ये आपका लघु उत्तरीय जो प्रश्न है वो पंद्रह मार्क्स का पूछता है। छः क्वेश्चन आते हैं लघु उत्तरीय, लेकिन आपको केवल दो ही का आंसर देना होता है, ठीक है? ये संक्षेपण करने के लिए आता है, मतलब अपठित गद्यांश हो या पद्यांश हो, कुछ भी हो, गद्य का खंड का हो या काव्य खंड का हो, इसमें आपको चार मार्क्स का पूछता है संक्षेप करने के लिए, संक्षेपण करने के लिए, और दो क्वेश्चन पूछता है और आपको आंसर केवल एक ही का देना है, ठीक है? तो इस तरह से आपका पेपर का पैटर्न है ये टेन प्लस टू का, जो दो हज़ार तेईस में होने वाला है बिहार बोर्ड, उसका पैटर्न है, ठीक है? आइए देख लेते हैं कि काव्य खंड में कौन-कौन से चैप्टर हैं और गद्य खंड में कौन से चैप्टर हैं। ये देखिए, ये है आपका गद्य खंड। क्या है आपका ये? गद्य खंड का है आपका, ठीक है, गद्य खंड का चैप्टर है। इसी से आपका Objective पूछा जाता है पूरे चैप्टर से। Objective आएगा, क्वेश्चन आंसर आएगा, जो लघु उत्तरीय क्वेश्चन है, जो दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन है, वो इन्हीं से पूछे जाते हैं। आपकी व्याख्या भी इसी से पूछी जाती है। तो इन सब चैप्टर्स को हम एक एक करके अब आज से पढ़ना शुरू करेंगे, ठीक है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर और इसी से रिलेटेड आपका व्याख्या सब कुछ, और जो आप लोग को पढ़ना होगा वो आप नंबर पर मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है। तो आइए देखिए, ये देखिए, ये है आपका काव्यखंड। काव्यखंड जो है ये है आपका काव्यखंड। गद्यखंड की जैसे ही काव्यखंड में भी थर्टीन चैप्टर हैं, इसमें से भी आपको Objective क्वेश्चन, व्याख्या और प्रश्नोत्तर पूछे जाते हैं। इसके बाद हिंदी में जो आता है आपका नेक्स्ट, वो आता है आपका व्याकरण, ठीक है? व्याकरण व्याकरण भी पूछता है आपका, हिंदी का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है व्याकरण, जिसमें ऐसा आपको संज्ञा, सर्वनाम, कारक, वचन, समास, उपसर्ग, ये सब आपको पढ़ना है और ये सब आपका Objective में पूछता है, ठीक है? इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है आपको Objective में पूछता है। तो thank you, आज के लिए इतना ही। आज का syllabus हिंदी का समाप्त हुआ। अब इसी syllabus के बेस पर हम लोग पर डे एक एक चैप्टर करेंगे, ठीक है, और syllabus को कंप्लीट करेंगे। Okay, thank you.